Welcome back to साथियों समाधान स्टडी। फिर से AIIMS की एक नई Vacancy और नई भर्ती आपके समक्ष आई है। साथियों AIIMS के फॉर्म लगातार निकलते हैं, हर मंथ साथियों इसके फॉर्म आते हैं। क्यों आते हैं तो साथियों, क्योंकि साथियों इसकी कम Vacancy आती है और इसकी सैलरी बहुत ज़्यादा रहती है, इसलिए इसके जो फॉर्म ही बहुत कम ही आते हैं। ठीक है, तो इसके बारे में मैं पूरी जानकारी आपको प्रोवाइड करूंगा, आप लोग वीडियो को अंत तक देखिएगा। ठीक है, AIIMS जो है Raebareli से ये आई है रेजिमेंट द्वारा 2024 की ये भर्ती है। क्या क्या योग्यता है सारा कुछ जानेंगे। ठीक है, ये जो है आप देखिए ऑल इंडिया मेडिकल साइंस आप सभी को पता है, AIIMS का फुल फॉर्म ये होता है। चलिए देखिए मैं बात करता हूँ साथियों, पहले तो साथियों फॉर्म AIIMS के लिए है। जन एडमिशन अमाउंट देखिए साथियों कितना कितना लग रहा है। ठीक है, सारा कुछ बताऊंगा, आप लोग अंत तक बने रहिए। ये ओबीसी वाले कैंडिडेट है और जनरल वाले कैंडिडेट है, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है, तो आपको एक हज़ार एक सौ अस्सी रुपीज़ लगने वाला है। साथ में अगर एस सी एस टी है तो आपको कोई भी अंतर नहीं है साथियों, सौ डेढ़ सौ रुपये बचेगा, नौ सौ चालीस रुपये आपको लगने वाला है। ठीक है, GST मिलाकर आठ सौ तो है और GST आपने मिला दिया, ईडब्ल्यूएस वालों को कोई भी अमाउंट नहीं लगने वाला है। फॉर्म की अगर मैं बात करता हूँ तो देखिए साथियों फॉर्म की बात करते हैं, देखिए ध्यान से सुनिएगा। फॉर्म जो है साथियों देखिए लास्ट डेट फॉर एप्लीकेशन आप लोग कर सकते हैं कब तक साथियों, तो चौदह तक आप लोग इसकी लास्ट डेट है, पाँच दिन तक आप लोग कर सकते हैं। एग्ज़ाम इन्होंने मेंशन कर दिया साथियों कि इक्कीस सात को हम लोग एग्ज़ाम ले लेंगे। कितना को आप ले लेंगे, इक्कीस सात को, मतलब AIIMS आपको पता है कि बहुत फास्ट चलता है और इसकी Vacancy भी। और साथ में देखिए डेट ऑफ जो है डिपार्टमेंटल, ठीक है, डिपार्टमेंटल की एग्ज़ाम साथियों बाईस तारीख को होगी, ये भी इन्होंने मेंशन कर रखा है। एज देखिए साथियों, एज की बात करें तो आपका 18 से लेकर 45 तक की एज तक आप लोग फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। चलिए और देखिए टोटल Vacancy किस तरीके से आपका जो है एनाटॉमी की दो है, बायोकेमिस्ट की थ्री है, ठीक है, कार्डियोलॉजी की सेवन है, ऐसी टोटल काफ़ी सारे है, डेंटल की वन है। तो ये सारी पोस्ट आपके समक्ष दिख रही है। चलिए मैं आपके लिए रूल बुक भी डाउनलोड कर लेता हूँ। ठीक है साथियों, अप्लाई आप लोग यहाँ से कर सकते हैं, इसका लिंक मैं प्रॉपर आपको दे दूंगा और सिंपली आप लोग इस पर क्लिक करके डायरेक्टली क्या हो सकते हैं, इस पर विजिट कर सकते हैं। ठीक है, रूल बुक अगर आप जो रूल बुक चाहिए तो रूल बुक अभी डाउनलोड हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, रूल बुक आपको मिल जाएगा। यहाँ से आपको क्या करना है, ये देखिए लॉगिन करना है, जीमेल आईडी पासवर्ड बनाना है, तो आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। ठीक है, ये साथियों Raebareli Raebareli का जो है ऑफिशियल जो पेज है ये डाउनलोड हो चुका है। ठीक है, ये Notification है और ये Vacancy के बारे में। ठीक है, एनाटॉमी है आपका, जो बायोकेमिस्ट्री है, ऐसी टोटल ऑलमोस्ट इन्होंने सीटों को बंटवारा किया है, तो वन थ्री वन सीटें आपकी बटी हुई है। ठीक है साथियों, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं थर्टी सिक्स पोस्ट यह बटी हुई है। अगर आप S C S T O B C general student है, आपकी सीट अगर आपके डिप्लो रेडियोग्राफर की भी पोस्ट है, इवन सारे पोस्ट है थर्टी सिक्स मेडिकल में साथियों जितनी भी जो है कैटेगरीज होती है उन सारी कैटेगरीज के रिलेटेड यह फॉर्म आया है। ठीक है, यह सारा कुछ मैंने बता दिया है और उसके अकॉर्डिंग देखिए साथियों, अगर आप लोग जब रेडियोग्राफर के लिए जाते हैं तो आपको रेडियोग्राफर का डिप्लोमा मांगेगा। जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करते हैं तो आपको उसका डिप्लोमा होना जरूरी है। ठीक है, एज लिमिट की मैंने बात कर दिया है, ठीक है, अधिक से अधिक 45 होना चाहिए। देखिए साथियों, इन्होंने कह, कह दिया है सैलरी, मैंने आपको बोला था कि AIIMS की कोई भी आप लोग सैलरी की बात कर ले, आप लोग मैं जूम करके बता दूँ, ये देखिए सैलरी देखिए कितनी है, 67, ठीक है, मतलब सड़सठ हज़ार सात सौ रुपये प्लस जो है आपका जो है एन पी ए अलग है। मतलब साथियों मान लीजिए सत्तर अस्सी हज़ार तो बिल्कुल सैलरी बनना ही बनना ही है, समझ आ रहा है आप लोग। तो आप लोग सभी जितने भी आप लोग कैंडिडेट है जितना देखते हैं साथियों, आप सारे के सारे बच्चे फॉर्म डालिएगा, ठीक है। रिटर्न जो है आपका जो है और आपका जो है, ठीक है, इंटरव्यू बोले तो आपका 80% मार्क्स का आपका एग्जाम का होगा और साथ ही 20% मार्क्स आपका जो है इंटरव्यू का होगा। इंटरव्यू नॉर्मल होता है, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। डॉक्यूमेंट आपके इसमें पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, ठीक है, डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट है, पेन का दसवीं बारहवीं की मार्कशीट, अगर डिप्लो डिग्री डिप्लोमा है तो वो, ठीक है, ये सारे डॉक्यूमेंट आपको लगना है, ठीक है। एक्सपीरियंस अगर आपको किसी पोस्ट के लिए एक्सपीरियंस मांगा है वो भी लगने वाला है। तो ये डॉक्यूमेंट की लिस्ट है, मैं टेलीग्राम पर आपका अपलोड कर दूंगा। डेट देखिए आपको बता चुका हूँ मैं कि 14/7 तक आपको फॉर्म को फिलअप करना है। रिटर्न एग्जाम डेट और इंटरव्यू डेट, आपने आज रिटर्न एग्जाम दिया, अगले दिन आपका इंटरव्यू हो जाएगा और तुरंत ही आपको रिजल्ट भी मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सारा Notification है, आप सभी को मैंने पूरा पढ़कर बता दिया है, ठीक है। तो काफ़ी सारे अगर क्वेरीज रहती है ना साथियों, तो आप लोग बेशक जो है कमेंट्स किया करें, सारे कमेंट्स हम लोग देखते हैं और उसके बाद जो है इस पर हम लोग जो आपका रिएक्शन देते हैं। चलिए धन्यवाद, जय हिंद।